नाराणी नदी के इस इलाके में पहले ये हालत थी कि कोई दिन दहाड़े भी यहां पर नहीं आता था पहले जंगल दसियों का राज हुआ करता था अब नाराणी का गहर है कल तक यहां पर गाउं हुआ करता था जीवन था लेकिन आज कुछ भी नहीं है ये सरकार की अच्छम्ता का परिणाम है कि इस गाउं को बचाया नहीं जा सका पूरा का पूरा गाउं कट चुका है वास्तों में इस्तिति को नियंत्रित करने के लिए एक बड़े योजना की जोरत है जिसे आगामे दिनों में फिर्स जब बाढ़ की संकट पैदा हो तो इन गाओं को बचाया जा सके सूरी प्रकास राय एटीव नगर